Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे Assessment Worksheet No.3, 4 Class 10 विशे हिंदी है और ये Worksheet आपके लिए 21st August 2021 के लिए शेडिूल की गई है So आज की Worksheet है बच्चो बहुत ही जो है आसान Worksheet है आपकी जिसके आंसर आप कुछ से कर सकते हो क्योंकि आप आपका ये टेस्ट है तो आप जो है इसको पहले खुद से करने की कोशिश कीजिएगा So वक्षी शुकरने से पहले बेटा प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी बेल आइकन को भी प्रिस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए तो देखे सबसे पहले आपको यहाँ पर गद्यांस दिया गया है गद्यांस को पढ़कर जो नीचे प्रशन पूछे गए हैं उनके अंसर आपको करने हैं हमारा देश वीविदिता से भरा देश है यानि हमारे देश में बहुत सारी क्या है विभिन्नताई है ठीक है खानपान में विभिन्नताई है और भाशा में विभिन्नताई है तो इस तरह से हमारा देश क्या कह सकते हैं हम विभिन्नताओं या विविदिताओं से भरा हुआ देश है, यहां की ना सिर्फ संस्कृती परमपरा में विबिन्नता है बलकि यहां का मोसम भी विबिन्नताओं से भरा हुआ है, अलग-अलग तरह है कि क्या है मौसम है लोगों ने अपने काम और मौसम के मिज़ाज के हिसाब से साल में छे रितु में बाटा है तो लोगोंने कितने रितों में बाटा है, साल को 6 जो है रितों में बाटा है, जो की हैं, कौनसी कौनसी रितों हैं, ग्रिश्रम यानि गर्मी, वर्षा रितो, शरद रितो, हेमंत, शिशिर और वसंद रितो, हर एक मौसम का अपना-पना अलग अंदाज है, ग्रिश्रम के बा जो है क्या आता है बारिश का मौसम आता है जैसे कि अभी बारिश का मौसम जो है वो चल रहा है तो ग्रिशम के बाद क्या होता है कि वर्षा के आगमन में क्या है कि उसे वर्षा आने से भारी गर्मी में गिरावटे आ जाती है और अचानक से मौसम खुशाल हो जाता है अपन और श्रावन ये दो मा मुख्यत वर्षा के होती हैं तो कौन-कौन से हैं आसाड और श्रावन मास लेकिन इसके बाद भी कुछ दिनों तक बारिश होती रहती है जो अंग्रेजी कलेंडर के हिसाब से जून से शुरू होकर बीच सितंबर तक रहती है तो बिटा ये जो आपको महीने दिये गए हैं आसाड श्रावन चैत ये सब होते हैं हिंदी महीने हिंदी कलेंडर के अनुसार अंग्रेजी कलेंडर के अनुसार हम जून जुलाई अगस्त ऐसे जो है हमारे महीने चलते हैं तकरीबन चार महा देश में देश भर में बारिश होती रहती है इसके लिए वर्षा के इस काल को चत्रमास भी कहा जाता है भारत में वर्षा का खूब महत्व है हमारे देश की अर्थववस्था पूरी तरह से मांसून यानि वर्षा रितू पर निर्भर करती है तो हमारे देश की जो हमारा देश जो है वो कृशी प्रधान देश है तो कृषी प्रधान देश होने के कारण हमारी अर्थ व्यवस्ता वो किस पर रिभर करती है वो खेती पर निरभर करती है वो बारिश पर करती है यानि मानसून पर निरभर करती है तो अब देखिए अब यहाँ पे कुछ प्रशन दिये गए हैं बहुत ही आसान से यह प्रशन है पहला जो प्रेशन है डैश रितू के बाद वर्षा रितू आती है तो किसके बाद वर्षा रितू आती है option A वसंथ, option B सिसर, option C है ग्रिश्रम and option D है हेमन्थ तो किसके बाद जो आती है ग्रिश्रम रितू के बाद वर्षा रितू आती है C option जो है आपका ठीक रहेगा Next देखिए Question number 2 है वर्षा के आगमन से भारी गिरावट आती है किसमे गर्मी में, सर्दी में, बाजार में या शरीर में तो किसमे भारी गिरावट आती है गर्मी में जो है वर्षा के आगमन से भारी गिरावट आती है नेक्स देखें, नमबर 3, कौन से दो माह मुख्यत वर्षा-रितू के होते हैं सावनभादो, या अशविनकार्तिक, फागουν या चेत्र, या आसाड या श्रावन तो हमने बढ़ा था आशाड या श्रावण और श्रावण ये दो महीने हैं जिन में जो मुख्यते वर्षारितू के होती हैं तो D option आपका सही हो जाएगा नेक्स देखे नमबर फूर गिरावट शब्द में मूल शब्द और प्रत्य हैं तो गिरावट में मूल शब्द और प्रत्य प्रत्य क्या होते हैं जो पीछे लगते हैं उनको प्रत्य कहते हैं तो यहाँ पे आपको option दिये गए हैं गिर जमावट बी option है गिरा जमावट C option है गी जमा रावट D option है गी राव जमा आठ तो इसमें क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा A गिर जमा जो है यहाँ पर आंसर हो जाएगा A गिर जमा आवट गिर जो है यहाँ पर मूल शब्द है और आवट यहाँ पर क्या है? प्रत्य है Next देखिए Question number 5 है आगमन शब्द का विलोम क्या है? तो देखिए आगमन का मतलब होता है आना इसका विलोम क्या होगा? परागमन परागमन का मतलब है जाना प्रस्थान करना यानि चले जाना निरगमन यानि चले जाना गमन का मतलब है यह भी जाना तो आगमन शब्द का यहाँ पर यह तीनों का ही चारों का ही अर्थ जो है वो क्या है चले जाना है तो चारों में से कोई भी option आपका ठीक हो सकता है clear तो कोई भी option आप यहाँ पे लगा दीजिए ठीक है तो यह थोड़ा सा जो है यहाँ पे इस तरह से दे दिया गया है नहीं तो एक आंसर ठीक होता है next देखे question number 6 है हमारे देश का मौसम डैस B से बरा हुआ है तो देखे हमारे देश का मौसम जो है किस से बरा हुआ है एकता से विभिन्नता से समानता से या अनेकता से तो हमारे देश का मौसम विभिन्नता से बरा हुआ है तो B जो है इसका अंसर हो जाएगा विभिन्नता से ठीक है next देखे नमबर 7 लोगों ने अपने काम और मौसम के मिजाज के हिसाब से बाटा है तो किसको बाटा है ए रित्मों को ठीक है बी साल को सी देश को और डी जो है छेत्र को तो लोगों ने अपने काम और मौसम के मिजाज के हिसाब से रित्मों को जो है उनको बाट दिया है इसमें जो है आप दे काम और मौसम के मिजाज के हिसाब से साल को 6 रितूव में बाटा है हमारे देश में कोशियन नमर 8 है हमारे देश में कितनी रितू है 4 हैं, 2 हैं, 6 हैं या 3 है तो अभी अभी हमने किया 6 रितूवे हैं तो C answer हो जाएगा कोशियन नमर 9 है चतुर माश शब्द का अर्थ क्या होगा तो चतुर माश शब्द का अर्थ क्या है चतुर व्यक्ति है चार महीने है चार रितू है या चार पहर है तो चतुर माश शब्द का अर्थ होगा चार महीने चतुर का मतलब चार और माश का मतलब महीने, चार महीने, प्रश्न दस है, हमारे देश की अर्थ व्यवस्ता पूरी तरह से किस पर निर्भर करती है, तो हमारे देश की अर्थ व्यवस्ता सरकार पर करती है, किसान पर, मांसून पर या व्यापार पर, तो हमारे देश की अर्थ व्यवस्ता पूरी तरह से मांसून पर निर्भर करती है, C जो है इसका right option हो जाएगा, तो ये थी आपकी आज की हिंदी की वरक्षीट, assessment वरक्षीट थी बच्चो, I hope सभी को clear है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, बैल आइकन को भी प्रिस कर लो, ताकि आपको आने वाली वीडियो की notification, वो समय से मिल जाए, So, thanks for watching students, मिलते हैं, next वीडियो में, next वरक्षीट के साथ, Take care.